Hello guys, welcome to my YouTube channel e commerce with Sitara. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। First of all video start करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे इस YouTube channel e commerce with Sitara को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये, ये हमारा जो आज का टॉपिक है ये ecommerce है, इस टॉपिक पे ही थर्ड वीडियो है। जिन्होंने अभी तक पहली दो वीडियोस वॉच नहीं की वो जल्दी से जाकर वॉच कर लें। उन वीडियोस को वॉच करने का बेनिफिट ये होगा कि आपको इस टॉपिक की इस वीडियो की बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी। आ, मैं आपके लिए एक दफ़ा ब्रीफली एक्सप्लेन कर देती हूँ। हमने लास्ट टू वीडियोस में क्या डिस्कस किया था। हमने डिस्कस किया था ecommerce क्या है, ecommerce के बेनिफिट्स क्या हैं और ecommerce की टाइप्स कौन-कौन सी हैं। सो ecommerce का मतलब होता है buying और selling goods for profit through internet और टेक्नोलॉजी, यानी बज़रिया इंटरनेट और टेक्नोलॉजी जो हम चीज़ों की ख़रीद फ़रोख्त करते हैं उसे ecommerce कहा जाता है। अ, सिर्फ चीज़ों की ख़रीद फ़रोख्त ही नहीं, अगर आप services सेल करते हैं या services बाय करते हैं तो वो भी ecommerce कहलाता है। अब अगर हम बात करें इसके बेनिफिट्स की तो इसके बेशुमार बेनिफिट्स हैं। लाइक आप घर बैठे हुए ऑनलाइन फ़ूड मंगवा सकते हैं, ऑनलाइन मेडिसिन मंगवा सकते हैं, ऑनलाइन टिकट्स बाय कर सकते हैं, फ़्लाइट्स बुक करवा सकते हैं, ऑनलाइन बिल्स पे कर सकते हैं। सो ecommerce के बेशुमार फ़ायदे हैं, बेशुमार जो हैं बेनिफिट्स हैं। उसके बाद इसके हमने फोर मेजर टाइप्स को ब्रीफली डिस्कस किया था, जिसमें फ़र्स्ट टाइप थी B2B यानी कि Business to Business, फिर B2C, फिर जो है C2C एंड फोर्थ जो है वो C2B। ठीक है, सेकंड वीडियो में हमने इसकी फर्स्ट टाइप यानी कि B2B को एक्सप्लेन किया था कि B2B का क्या मतलब होता है। B2B का मतलब होता है Business to Business, जिसमें एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन से डील करता है, जिसमें एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन को कोई प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेल करता है या कोई services सेल करता है। आज की हम आज की आज हम इसकी सेकंड टाइप यानी कि B2C को एक्सप्लेन करेंगे। सो देख लेते हैं what is B2C meaning. ठीक है, B2C, B2C का मीनिंग क्या है। B stands for business, to को हम कह सकते हैं डील या relation, C stands for customer. यानी जब एक बिजनेसमैन एक कस्टमर के साथ डील करता है या जब एक बिजनेसमैन एक कस्टमर को प्रोडक्ट सेल करता है या कोई services सेल करता है तो ऐसी डील को, इस रिलेशन को हम कहते हैं B2C यानी कि Business to Customer. ठीक है, अब मिसाल के तौर पर आप एक बिजनेसमैन है, आपकी स्टेशनरी की शॉप है। ठीक है, आपकी स्टेशनरी की शॉप है, आप जो है आपके पास एक कस्टमर आया, उसने आपसे स्टेशनरी की डिमांड की, आपने उसे स्टेशनरी सेल की। ठीक है, आपके दरमियान उसके दरमियान जो डील हुई, जो रिलेशन बना, इस डील को हम कहेंगे B2C। ठीक है, अब अगर हम ऑनलाइन में इसको लेके चलते हैं कि ऑनलाइन में इसका क्या किरदार है, क्या रोल है, क्योंकि ऑब्वियसली हम ecommerce पढ़ रहे हैं तो हम ऑनलाइन में देखते हैं। ऑनलाइन भी बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं, बहुत सी वेबसाइट्स हैं जो B2C के अकॉर्डिंग वर्क कर रही होती हैं, जहाँ पर बिजनेसमैन जो है कस्टमर को प्रोडक्ट सेल कर रहे होते हैं। और अगर हम ऑफलाइन में देखें तो ऑफलाइन जो है इसकी बहुत सी जो है like departmental stores, different restaurants हैं, डिफरेंट शॉप्स हैं जो B2C के अकॉर्डिंग वर्क कर रहे होते हैं। B2C जो है वो मोस्ट कॉमन टाइप है ecommerce की, मोस्ट कॉमन टाइप है। हमें मोस्टली देखने को मिलता है कि बिजनेसमैन कस्टमर से इंगेज होते हैं, कस्टमर को प्रोडक्ट सेल कर रहे होते हैं। सो, अभी हम बात कर रहे थे Amazon की। मिसाल के तौर पर आप एक बिजनेसमैन हैं, ठीक है, आपने Amazon पे अपना ऑनलाइन स्टोर जो है क्रिएट किया है। आप जो है कीबोर्ड सेल करते हैं, ठीक है, आप कीबोर्ड सेल करते हैं, आपके पास आपसे जो है कस्टमर ने कांटेक्ट किया, क्योंकि ये वेबसाइट्स हैं। इसके अलावा अलीबाबा भी है, उसके अलावा अली एक्सप्रेस है, वालमार्ट है, ईबे है, और भी बहुत सी वेबसाइट्स हैं जो B2C के अकॉर्डिंग वर्क कर रही होती हैं। सो हम बात कर रहे थे कि आपने जो है ना आपसे कांटेक्ट किया कस्टमर ने, ठीक है, आपने उससे क्या किया, उसे उसे जो है उसका प्रोडक्ट जो है वो उसके दिए गए एड्रेस पे आपने डिलीवर्ड कर दिया, ठीक है। आप एक बिजनेसमैन ने आपसे कांटेक्ट किया कस्टमर ने, आप दोनों के दरमियान जो डील हुई, जो रिलेशन बना, इस डील को, इस रिलेशन को हम कहते हैं B2C, यानी कि business to customer. B2C में बिजनेसमैन को as compare to B2B ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि जब एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन से डील करता है तो वो अपना प्रॉफिट मार्जिन कम रखता है, क्योंकि ऑब्वियसली दूसरे बिजनेसमैन ने प्रोडक्ट आगे सेल करना होता है। लेकिन जब एक बिजनेसमैन डायरेक्टली कस्टमर से इंगेज होता है, कस्टमर को प्रोडक्ट सेल करता है, तो वो अपना प्रॉफिट मार्जिन यूजली ज़्यादा रखता है। सो आई होप कि आपको इस टॉपिक की समझ आ गई होगी, इस वीडियो की समझ आ गई होगी। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।